नसुरुदीन सा अपने पूरे फैमिले के साथ इसी घर में रहते इस बिल्डेंग के टॉप का टू फ्लोर नसुरुदीन सा था और ये घर मुंबाई के काटर रोड में इस्तिर है वल्कम बैक टू बलोग चैनल गयाज आपका शवागत करते हूं नए एंफ्लोग में तो अभी मैं आचुकाँ कार्टर रोड पे यह पेरी फेरी रोड यह पेरी फेरी रोड पे मैं अभी इस्तिर हूं एक मैं गार्डेन हूं गार्डेन के जस्ट अपोजिर साइड में इसका एक बहुत चर्चा का विसे बन गया था जब वो डर्टी दा डर्टी पिक्चर नहीं करा था बहुत ही बोल्डनेस फिल्म रहा गाईज उसी का मैं होस्टूड करवाने वालों गाईज यह सामने जो मेरे पीसे दीख रहा है यही उसका घर है इस बंगलो के क्या नाम है प्राइज यह कौन से फ्लोर पे रहते हैं यह पूरा बिल्डिंग उसका नहीं गाईज किसी एक फ्लोर का ही मालिक है तो पूरा जनकरी मैं इस वीडियो में कवर करने वालों इसलिए आप शुरू से लेकर लास्तिक जरूर वाच करें तो चले बताते हैं आपको नशुदी गाईज मैं आ गया हूँ नशुदीन सा के घर के करीम यह जो अप गेट देख रहे हैं यह उसी बिल्डिंग का गेट है जिसमें नशुदीन सा पूरे फेमलीक साथ रहते हैं इस घर में बिल्डिंग में दो गेट है यह इंट्री पॉंट मैंने दिखा है इसके बाजू में एकजिट है और दोनों गेट के गाड मौझूद रहता है बीना पर्मिशन का अंदर इंटर नहीं कर सकते हैं और इस घर के जस्ट अपोजिट में ही एक गाडन परता है जो एक फेमली पार्क है यह जो आप देख रहे हैं यह एक फेमली पार्क है इस घर के जस्ट मत गाडन के आप पोजिट में ही यह भरी सी बिल्डिंग है यानि साथ मंजिल के बिल्डिंग है और ऊपर का दो फ्लोर न नसुरुदिन साथ है जो अपने पूरे फैमिली इक सार इसी बिल्डिंग में रहते हैं इस घर का पहले एड्रेस में आप लोग बता दू यह मुंबई के काटर रोड मते बैंडरा के काटर रोड में पेरी-फेरी क्रोस रोड है वही पर यह घर मौजूद है गर गाइज और यह इसके जस्ट आजू-बाजू में बहुत सारे खिलारी और बॉलीबूर्ड सेलेबेटरी रहते है गाज यह बहुत हाइफाइज और यह देख सकते कितना खु रोड मतल्ड ग्रेनरी लगा रहते हैं और हर एक फ्लोर के नावगा रहता है तो ऐसा ही इस बिल्डिंग में कुछ देखने को मिल रहा है और यह पूरी बिल्डिंग लगब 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 पीला कलर में पेंट किया गया है गाज और यह देखने में काफी खूशूरत लग और अगल-गल में बहुत सारे हरयाल है और इस चीज़ का गवा दे रहा है यह बहुत सांत बाता बरंण में रहती हैं और वबाद में इसका जिन्गी फसा ही रहता है कोई-इनकोई इसको नहीं करना चाहते हैं उस समय भी कॉंट्रोवर्सी हो गया था और इसका अनुपर्म खेर करना हमेशा अभिवाद छिरा ही रहता है वो इंस्टाग्राम के माधियम से आप लोग भी भाली बाती देखते ही होंगे ये वही घर है जिसमें नसुरुदीन साह अपने पूरे उसका गया हमेशा अपना ही म्रूदीन साह है जो अली गर्ड मुस्लिम विषविद्याले के वैस सांसललर है गयाज्स से एक बेटी हुई उसके बाद उसकी बीबी मर गे फिर उने दूसरा साथ दिकिया जिसके बाद उसका एक बेटा और बेटी हुआ गज पूरे फैमिलिक साथ इसी घर में टॉप फ्लोर पे ही रहते गाई आप लोग को बता दू मुंबई में इसका एक ही यही घर नहीं है लगाग रखते हैं और कुछ वैसे रखाओ गया है जिसमें वो कभी-कभी महिना में या च्छे महिना में वो जायक करते हैं गज और ऐसा अच्छा जगर और भी जगह पे मौजूद है गज यह घर बहुत ही हाइफाई एंड पॉस एरिया में गज इसके परोस यानि 500 मीटर के दूरी पे है किर्केटर के महान दिगज खिला रही है यानि सचीन तेंदूलकर भी रहते हैं अब सो सकते कितना हाइफाई एंड पॉस एरिया में इसका घर है गज इन्होंने अपने केरियर की शुरुवात निशान्द फिल्म से किया है गज और इसके बाद उन्होंने त लगी लेवल है गज चाहिए वो किसी भी किर्दार में रहे ना इसका किर्दार बहुत ही जवरदस्त है कोई फिल्म में अगर नहीं चलना है बट ये उस फिल्म में है गज तो इसके एक्टिंग से ही ना ये फिल्म जरूर सलेगा ये दमदार किर्दार के लिए जाने जाते यह अभी भी film में कारी रत है 22-23 में भी इसका एक movie में काम किया है सोच सकते हैं कब से हो काम कर रहा है और आज की time में भी वो काम करी रहा है यह अभी तक industry को बाई-बाई टाटा नहीं बोलाई अभी तक 100 से ज़ादा फिल्मों में ये अपने अविनाई का लोहा मनवाच चुके हैंगाज ये बहुत अच्छे किरदार के लिए जाने जाते हैंगाज और इसका टोटल नेट वर्थ की बात करें तो टोटल इसका नेट वर्थ है 380 करोर रुपया हैंगाज और जिस घर में अभी रह रहे हैं यानि उपर का 2 फ्लोर इसी बिल्डिंग 2 फ्लोर टोटल कीमत इसका 20 करोर रुपया बता है जाता हैंगाज और इसका मंतली इंकम की बात करें तो 2 करोर रुपया अभी भी ये मंतली में कमा लेते हैं और शलाना इंकम की बात करें सलाना ये 20 क्रोर से ज़्यादा इसका इंकम है गाज बट ये एड भी करते और फिल्म भी अभी करी रहे गाज तो यही था आज का ब्लोग ये ब्लोग का ऐसा लगा आप लोग कमेंट करके जोड़ बताएगा और आप लोग एक चीज बताते इस तरह ऐसा ही वीडियो हमारे च चैनल को स्काइब कर ले ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आपको देखने को लो पहले मिल जाएगा तो चलिए फिर मिलता है किसे ऐसे इंटरस्टिंग व्लोग के साथ तब तक लिए जाहिन जाय भारत